अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स आज हम पढ़ रहे हैं एक कहानी फ्रॉम Alice in wonderland इसके दो पेजेस हमने पहले ही पढ़े हैं। उन दो पेजेस में हमने ये पढ़ा है कि किस तरह एक छोटी बच्ची एक खरगोश के पीछे पीछे जाती है, क्योंकि उस खरगोश ने एक वेस्ट कोट पहना हुआ होता है, कोट पहना हुआ होता है, वो उस कोट के एक पॉकेट में से एक घड़ी भी निकालता है। इसी वजह से जो Alice होती है वो बिल्कुल उसके पीछे जाती है ताकि वो देखे ये खरगोश कहाँ जाए। वो खरगोश एक होल में घुस जाता है और Alice भी उसके पीछे पीछे वहाँ जाती है। आ, लेकिन जब Alice वहाँ जाती है तो वो एक खाई में जैसे एक बहुत गहरी खाई होती है उसी में गिर जाती है। आगे क्या होता है? Let us read this page number seventy one पर uh, आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर सेवेंटी वन। उस खाई में गिरते गिरते Alice क्या करती है? Alice क्या देखती है? Alice saw cupboards Alice बहुत सी अलमारियाँ देखती है एंड बुक शेल्व्स और किताबों की अलमारियाँ भी बहुत देखती है और जो इस खाई के दीवारों पर बनी होती है। Here and there she saw maps वो कुछ नक्शे भी देखती है and pictures hanging on walls और वो कुछ पिक्चर्स भी देखती है जो लटक रहे होते हैं उस खाई के दीवारों पर। ये काम वो गिरते गिरते करती है, वो ये वो गिरते गिरते देखती है। अब आगे क्या होता है? She took down a jar from one of the shelves as she passed वो गिरते गिरते एक जार उठाती है, एक बर्तन उठाती है, बिल्कुल जो उसके हाथ में है इस फिगर में। और it was labelled orange jam उस पर uh, एक लेबल होती है, उस पर एक लिखा होता है ऑरेंज जैम कि इस बोतल में क्या है, इस जार में ऑरेंज जैम है। But she found that it was empty लेकिन जब उसको देखती है तो ये खाली होता है, उसमें ऑरेंज जैम नहीं होता है। She did not drop the jar for fear of killing somebody वह उस जार को अपने हाथ में ही पकड़ लेती है ताकि, क्योंकि उसको डर होता है कि अगर मैं उसको छोड़ दूं ये गिर जाएगा और किसी को मारेगा नीचे, किसी को ज़ख्मी करेगा, लिहाजा वो उसको हाथ से नहीं छोड़ती है। So she put it into one of the cupboards वो उसको दोबारा एक अलमारी में रखती है। दिस उस जार को, उस जार को दोबारा अलमारी में रखती है। आपको याद रखना है ये काम वो आ, उस खाई में गिरते गिरते करती है। Now page number seventy two well thought Alice to down down down. Well thought Alice to down down down. नीचे जाते जाते हुए एलिस सोचती है would the fall never come to an end? क्या मेरा ये गिरना कभी ख़त्म ही नहीं होगा? मैं कब तक गिरूंगी? वो उसको बहुत टाइम गिर गिर ये उस गिरने में गुजरता है, लेकिन वो कहीं पहुंचती नहीं है नीचे। लिहाजा वो सोचती है would the fall never come to an end? क्या मेरा ये गिरना कभी ख़त्म ही नहीं होगा? I wonder how many miles I've fallen by this time. ये सोचती है कि मैं कितने मील नीचे गिर गई। उसको लगता है कि ये मीलों उस ज़मीन के अंदर पहुंच गई। I have fallen by this time, she said aloud. I must be getting somewhere near the center of the earth. शायद ज़मीन के बिल्कुल बीच में मैं पहुंच गई। Let me see, that would be 4,000 miles down. शायद मैं चार हज़ार मील ज़मीन के अंदर पहुंच गई। I think, मुझे लगता है, ये एक अंदाज़ा है, वो अंदाज़ा करती है कि शायद वो चार मील ज़मीन के अंदर गिर गई, सेंटर तक पहुंच गई। The fall was over. और लास्ट में फॉल ख़त्म हो जाता है। She came now on a heap of sticks and dry leave dry leaves. वो एक अंबार पर गिरती है, वो एक ढेर पर गिरती है। वो ढेर लाठियों का होता है और सूखे पत्तों का होता है। सूखे पत्तों पर जब कोई गिरता है तो उसको कोई चोट नहीं आती है, लिहाजा उसको भी कोई चोट नहीं आती है, वो बिल्कुल आराम से उन पर गिरती है। लेकिन गिरने से पहले वो आ, और एक बात सोचती है, the fall did not seem to end. There was nothing else to do, क्योंकि उसको काम करने के लिए कुछ काम नहीं होता है, क्योंकि वो गिर रही होती है। So Alice soon began talking again, लिहाजा वो अपने आप से बातें करती है। Dinah Dinah will miss me very much tonight. आज मुझे डिना मिस करेगी। डिना क्या होता है, डिना कौन होता है? I should think Dinah was the cat. Actually Dinah उसका पेट होता है, उसका पेट जानवर होता है, वो एक कैट होता है, उसी को वो डिना के नाम से पुकारती है। उसको वो याद आता है और उसको लगता है कि वो मुझे आज बहुत मिस करेगा, वो मुझे आज बहुत याद करेगा। I hope they will remember her saucer of milk at tea time. अब उसको ये फिक्र होती है कि घर वाले उसको दूध वक्त पर दे।
They here means उसके घर वाले आ, उनको याद रहना चाहिए कि वो उसको वक्त पर दूध दे सौसर में एक प्लेट में। Dina my dear, oh my dear Dina, I wish you were down here with me. काश वो भी आज मेरे साथ होती, काश वो भी यहाँ मेरे पास होती इस खाई में, इस कुएँ में। Alice was not a bit hurt. Alice को कोई चोट नहीं पहुंचती है जब वो उन पत्तों पर गिरती है, सूखे पत्तों पर, उन स्टिक्स पर गिरती है। She could uh, not see the rabbit and she found herself in a long low hall which was lit up by a row of lamps hanging from the roof. वो जब वो खाई में गिरती है तो वो रैबिट के पीछे चली जाती है, लेकिन उसको हैरानी होती है जब वो नीचे गिरती है, वहाँ तो कोई रैबिट ही नहीं है। वो जब इधर उधर देखती है तो वो अपने आप को एक हॉल में, एक बहुत बड़े कमरे में पाती है जो बिल्कुल रोशन है। उसके बिल्कुल जो रूफ है वहाँ उसमें बहुत से लैंप्स होते हैं जो जलते जले हुए होते हैं और वो हैंगिंग लैंप्स होते हैं जो बिल्कुल दीवारों पर आ, कमरों में होते हैं। उन्हीं से वो रोशनी, उन उनकी रोशनी से वो हॉल बिल्कुल चमक रहा है। There were doors all around the hall. जब वो उधर इधर नज़र दौड़ाती है, बहुत से दरवाजे देखती है, but they were all locked, मगर वो तमाम दरवाजे बंद होते हैं, उन उनके ताले, उन पर ताले लगे हुए होते हैं। She wondered how she could get out again. अब उसको ये फिक्र लाहिक होती है कि वो बाहर निकले कैसे, वो बाहर निकले इस हाल से, क्योंकि तमाम दरवाजे तो बंद है, तमाम दरवाज़ों पर तर ताले तो लगे हुए हैं, उसके पास तो कोई चाबी भी नहीं है। आइंदा क्या होता है, आगे क्या होता है इस स्टोरी में हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। Till that good.